Nai Subah के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया। मज़ीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी website W W W dot Nai Subah dot org N A I S U B A H dot O R G.
अस्सलाम वालेकुम। Nai Subah independent living programme के ब्यूटी टिप्स के साथ मैं हूँ nadiasaba. हाथ, पाँव, कोहनियाँ या नकल्स सन टैन की वजह से डार्क हों, ड्राइनेस की वजह से डार्क हों या फिर किसी और रीज़न की वजह से इन तमाम एरियाज़ की स्किन डार्क हो, तो आज की रेमेडी आप इस्तेमाल कर सकते हैं for at least three days and you will get the best of the results. Step number one, एक छोटे साइज़ का आलू लीजिए और इसको अच्छी तरह कद्दूकश कीजिए और फिर किसी भी बारीक कपड़े में या छलनी में डालकर इसका रस निचोड़ लें। तकरीबन टू टेबलस्पून आलू का जूस हमारे पास होना चाहिए। इसके बाद आप इसमें एक टीस्पून बेकिंग सोडा यानी मीठा सोडा शामिल करें और इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कीजिए और फिर इस मिक्सचर को अपने हाथ या पाँव की डार्क स्किन पर अप्लाई कीजिए और तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए लगा रहने दीजिए। इसके बाद दो से तीन मिनट के मसाज के बाद सादे पानी से वॉश कर लें। स्टेप नंबर टू, एक टेबलस्पून दही लीजिए और एक टीस्पून कॉफ़ी। इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कीजिए कि वेल ब्लेंडेड हो जाएं और फिर इसके बाद अपनी स्किन पर अप्लाई कीजिए और दस मिनट के लिए लगा रहने दें। दस मिनट के बाद सादे पानी से वॉश कर लीजिए। स्टेप नंबर थ्री, सबसे आखिर में आपने सनफ्लावर ऑयल, जो कि आपको पंसार शॉप से बआसानी मिल जाएगा, स्किन पर अप्लाई करने हैं और हल्के हाथ से मसाज करना है। लेकिन अगर आप इसके साथ कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप किसी टिश्यू पेपर या सॉफ्ट कपड़े से अपने हाथ को अच्छी तरीके से ऑयल से क्लियर कर सकते हैं। ये रेमेडी आप अपनी नाइट स्किन केयर रूटीन में शामिल कर सकते हैं ताकि रात के वक्त स्किन रिपेयर होने के साथ साथ नरिश भी हो और आपको अच्छे रिजल्ट्स मिल सकें। इस रेमेडी को आप चेहरे पर इस्तेमाल नहीं कर सकते, अलबत्ता स्टेप नंबर टू जिसमें दही और कॉफ़ी का मास्क बनाया गया है वो चेहरे पर वंस और ट्वाइस अ वीक इस्तेमाल किया जा सकता है। Last but not the least, इस रेमेडी को हर स्किन टाइप के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। ये तो थी आज की रेमेडी। टिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह निगहबान।
ये मालूमाती मवाद Nai Subah की जानिब से पेश किया गया। अपनी आरा के इजहार के लिए कमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिए गए राब्ते के ज़राए इस्तेमाल कीजिए।